समस्तिपूर जिले में इंदी नोब बेखाफ अपराधियों के द्वारा लगातार दक्षिन बिहार ग्रामीन बैंक को निशाना बनाया जा रहा है उजियारपूर थाना छेतर मुस्री घरारी थाना छेतर में हुए लूट की बारदात को पुलीस अब तक सुल्जा भी नहीं पाई कि पूसा थाना छेतर के मुहमत्दा गाउं में इस्थित तक्षिन बिहार ग्रामीन बैंक की साखा को अपराधियों निशाना बनाया और 11 ला पूसा थाना छेतर के मुहमत्दा बैंक को अपराधियों ने अपना निशाना बनाया है और यह तस्वीर बैंक लूट की बारदात की है बताते चले कि एक मार्च को लूट हुई उसके बाद फिर पंद्रा तारी को लूट की घटना हुई और आज फिर 11 लाग से अधिकी लूट हुई है और क्या कुछ घटना हुई थी आप उस सब्सक्राइब अब उसके कैसे आये थे क्या हुआ यह गेट से चार चार यूवक आये हेलमेट लगाये थे और घुस्ते ही पिश्टल निकाल के सारे बैंक श्टाफ को जो है सो कभ्या में लेके और हम और हमारा मित्रे कमी डॉक्टर हैं यहां बगल में बैठे हुए थे हम लोग पर भी ए अब लोग और हम लेके लिए और बैंक श्टाफ को कभजे में करके उनके साथ मारपीट विव लोग किये लपर्थपर भी और बोले कि इस्ट्रोंग रूम का चावी कहां है चावी खोलो बार बार बोल रहते हैं लोग थोड़ा देर किये तो इनों को माम लोग मारा भी स्था दस वजे के आसपास चार अपरादी जो है पश्टल लेके अंदर घुसे और सभी कर्मियों पर पिश्टल दीया उसके बाद हमारे कैसेर साब से काचावी लेके जो है सारा कैस लेके निकल गये यहां से हम लोग के साथ मारपीट भी किये हैं पिश्टल कर बाठ से सभ भी मदब की कर्मी को हम लोग को मारे हैं और ब्रांच का सीचिटीवी का डिवी आर्बी लेकर वो चले गया है साथ में अपने यह लगवग 11 लाक की अभी तो पूरा काउंट नहीं हुआ है लगवग 11 लाक की लूट है लगवग 12 लाक इस पी साब तो भी आये थे हैं और वह अपना करवाई कर रहे हैं विशेश वही बता सकते हैं कि लूटी घट्टी या क्या कुछ चांटाई मिला है दक्षन बेहर ग्रामीड बेंख उसा थाना चुछ गया और इसमें आज एक सुबह साड़े कि असपा लूटी घट्ना घट्टी तुई है करीप सियरा लाक्यास्पास का राश्री को लूटा गया त्यार अप्रादी आ सब्सक्राइब को सिसीटीवी फूटेज भी बड़ा मुद हुआ है कि यहां से को अनुषंधान चल रहा है जो भी एविदेंस आयगा से आधार कर ले कि लिए गाड़ यहां महजूद थे गया कोई को प्लिस कर दो कोई गाड़ नहीं है तीनों दक्षन बेहर ग्रामीड ब इसे पहले दो बैंक में लुट हुए उसमें कुछ हवी तो यहां पर जानकारी मिल रही है सीटीवी के जो डिवी आर थे उस डिवी आर को भी अपराधी अपने साथ लेकर के भाग गये हैं लेकिन जो पिछली लूट की बारदात हुई थी हर पूरे लोट दक्षन बिहार रामिन बैंक में वहां पर सीटीवी फूटेज में अपराधी कैद हुए थी लेकिन उस मामले में भी अब तक कुछ नहीं हो पाई है तो अब देखने वाली बात होगी कि समस्तिपूर पुलीस इस पूरे मामले में क्या कुछ कारवाई करती है मुकेश कुमार न्यूजेट